आज सुन दे हां करतार सिंग दुगल दी लिखी कहाणी करा मात अवाज मानप्रीत सहोता बन आदम नजरी नहीं सी ओंदा ते फेर अम्मी मैं हुगा रापरिया बाबा नानक अपने त्यान विच मगंतुर दे जारे सन के मरदाने नू प्यास लगी पर उथे पाणी कि थे बाबे ने क्या मरदाने आ सबर कर लाए अगले पिंड जाके तू जितना तेरा जी करे पाण पीलवी पर मरदाने नू ते डाड़ी प्यास लगी ओई सी बाबा नानक अपने फिकर मांध होए इस जंगल वेच पाणी ता दूर दूर तक नहीं सी ते जदो मरदाना अड़ी कर बैठ दा ते सब लई बड़ी मुश्किल कर देंदा सी बाबे फेर समझाया मरदाने या इ जिदनू वेच मुड मुश्कराओं दे हैरान पए हुंदे आखर जदों बाबे ने मरदाने नू किसे कवली ते आउंदे ना विख्या ता ओ अंतर ते आन हो गए जदों गुरुनानक दी आख खुली मरदाना मच्छी वांग तड़ फ्रया सी सत्गुर उसनू वेच के मु और किते वी पानी नइए ति फे रम्मी मैं बेचैन हो रिया सा ए जानन ली के मरदाने नू पानी मिल्दा है के नइए मर्दाने नू प्यास डाड़ी लगी हो इसी सुन दिया सार पहाडी वल दोड़ प्या कड़क दी दुपैर उद्रों प्यास उद्रों पहाडी दा सफर साहो साही पसीनों पसीना होया मर्दाना बड़ी मुश्कल नाल पहाडी उत्ते पुझा वली कंदारी नू सलाम करके उन्हें पानी ले बेंती कीती वली कंदारी ने खुवा लिशारा कीता जदो मरदाना खुवा जान लगा ता वली कंदारी दे मान विच कुछ आया ते उसने मरदानने तो पुछया पले लोका तो कितों आया मर्दान्य क्या मैं नानक पीर दा साथ थी हाँ असी तुर्दे तुर्दे एदर आ निकले हाँ में नू प्यास डाड़ी लगई है ते हेठा किते पानी है नी बाबे नानक दा ना सुन के वली कंदारी नू डड़ा क्रोध आ गया ते उस मर्दान्य नू अपनी कुटिया विच्चो उँच दा उँच भार काड़ दिता ठक्या हारया मर्दान्या हेठ बाबे कोल आके फर्याद्धी होया बाबे नानक ने उस तो सारी विथ्या सुनी ते मुस्कुरा पए, मर्दान्या तू एक वार फेर जा, बाबे नानक ने मर्दाने नू सला दिती, एस वार तू निमर्तानल चिक का दिल लेके जा, कहीं मैं नानक दर्वेश दा साथी हाँ, मर्दाने नू प्यास डाडी लगी सी, पानी होर किते हैं नहीं सी, खपदा, क्रिजदा, शिकायत कारदा फेर उत्ते तूर्पया, पर पानी वलीकंदारी ने फेर ना देता, मैं एक काफर दे साथी नू पानी दी चुली भी नहीं दियांगा, वलीकंदारी ने मर्दाने नू फेर उंजदा उंज मोड देता, जदो मर्दाना एस वार हेठा आय आते उसता बुरा हाल सी। उस दे होठां उत्ते पेपडी जम्मी होई सी। मूँ दे त्रेलियां छुटियां हुई यां सन। इंज जापदा सी मर्दाना बस कड़ी है के पल। बाबे नानक ने सारी गल सुनी। ते मर्दाने इनू तान्ने रंकार कैके एक वर फेर वली कोल जान ले क्या। हुकम दा बदा मर्दाना तुर्पया। पर उन्नू पता सी कि उधी जान रस्ते विची किते ना किते निकल जाएगी। मर्दाना तीजी वार पहाडी दी चोटी उते वली कंदारी दे चर्ना विच जाडिगा। क्रोध विच बल रहे फकीर ने उस दी बें पुझा प्यास विच बेबल बाबे नानक दे चर्ना विच ओ भिहोश हो गया। एक सिप भी नहीं सी। वली कंदारी डड़ा अस्चर्ज होया। ते हेठ पहाडी दे कदमा विच कई कई चश्मे कठे फुटे होये सन। दूर बहुत दूर किकर हेठा वली कंदारी ने की वेख्या बाबा नानक दे ओधा साथी बैठे सन। गुस्से विच आके वली ने चटाउन देक टुकडे नू अपने पूरे जोर नाल उत्तों रेड़या। एंज पहाडी दी पहाडी नू अपने वल रिड़ दियों दी वेह के मरदाना चेचला उठ्या। बाबे नानक ने ठ्रमे नाल मरदाने नू तान निरंकार कैन लेक्या। ते जदों पहाडी दर टुकडा बाबे दे सिरकोल आया। गुरु नानक ने उनू हाथ देकी अपने पंजे नाल रोक लिया। ते हसन अबदाल विच जिस दा नाहुन पंजा साइब है। अजे तीक पहाडी दे टुकडे उत्ते बाबे नानक दा पंजा लगा होया है। मैंनू ए साखी डाड़ी चंगी लाग रही सी। पर जदों मैं ए हाथनाल पहाडी रोकण वाली गाल सुनी। ते मेरे मूँ दा स्वाद भिका जा हो गया। ए किस्तरा हो सक्दा सी। कोई आदमी पहाडी नू किस्तरा रोक सक्दा है। ते पहाडी विच अजे तीक बाबे नानक दा पंजा लग्या होया है। मैंनू जरा ना इतबार होंदा। बाद विच किसे ने खुण दित्ता होना है। मैं अपनी मान अल किनना चिर बैस करदा रिया। मैं ए ते मन सकदा सां के पत्थर हिटों पाणी फुट आवे। साइंस ने कई तरीके कड़े ने जिननल जिस थां पाणी होवे उस दा पता लाया जा सकदा है। पर किसे इंसान दा रिडी आ रही पहाडी नू रोक लणा। मैं ए नहीं मन सकदा सां। मैं नहीं मन दा सां ते मेरी मा मेरे मुवल वेख के चुप कर गई। कोई रिडी आरे पहाडी नू किमें रोक सकदा है मैंनू जदों वी एस साखी दा ख्याल होंदा मैं फिकी जई हासी हास दिन्दा कई वारी गुर्द्वारे विच ए साखी सुनाई गई पर पहाडी नू पंजे नल रोकन वाली गल उत्ते मैं हमेश सेर मारदा रिंदा ए गल मैं थों नहीं मननी जा सकती सी एक वारी ए साखी सानू स्कूल विच सुनाई गई पहाडी नू पंजे नल रोकन वाले हिस्से उत्ते मैं अपने उस्ताद नल बैसन लग पया करनी वाले लोकाली कोई गल मुश्कल नहीं हुन दी साड़े उस्ताद ने मैंनू क्या तफेर मैंनू चुप करवा दिता मैं चुप हो गया पर मैंनू इतबार नहीं सी आउंदा आखर पहाडी नू कोई कि मैं रोक सकदा है मेरा जी चौंदा मैं जोर जोर दी चीख के कमा बहुत दिन नहीं सन गुजरे कि असी सुनेया पंजे साहिब साका हो गया है उना दिना विच साके बड़े हुन्दे सन जदो मैं कोई साका हुन्दा मैं समझ लेंदा आज साड़े का रोटी नहीं पकेगी ते रात नूँ पुझे सौना पवेगा पर ए साका हुन्दा किये ए मैं नू नहीं सी पता साड़ा पिंड पंजा साहिब तों कोई ज़्यादा दूर नहीं सी जदों एस साके दी खबर आई मेरे मा जी पंजा साहिब लें तो रपए नाल मैं सां मैं थो निक्की पैन सी पंजा साहिब दा सारा रस्ता मेरी मा दी अख नहीं सुकी असी हैरान सां ए साका हुन्दा किये ते जदों पंजा साहिब पुझे असी एक अजीब कहानी सुनी दूर किते एक शेर विच फरंगी ने ने अथे हिंदुस्तानियां उते गोली चला के कई लोकानू मार सुट्या सी मरनवालयां विच नौजवान वी सन, बुढडे वी सन ते जड़े बाकी रह गए उन्हानू गड़ी विच पा के किसे होर शेर दी जेल विच पे जय जा रहा सी के दी पुखे सन, प्यासे सन ते हुकम एसी के गड़ी नू रस्ते विच किते वी ना ठहराया जावे जो तों पंजा साहिब ए खबर पुझी जिस किसे ने सुनया लोकानू चारे कपड़े अग लग गई पंजा साहिब जित्थे बाबा नानक ने आप मरदाने दी प्यास बुझाई सी ओस शेर तों गड़ी दी गड़ी परी प्यासियां दी लंग जाए पुख्यां दी लंग जाए मजलूमा दी लंग जाए एक इमें वो सकदा सी ते फैसला होया के गड़ी नू रोक्या जाएगा स्टेशन मास्टर नू अर्जी पाई गई टेली फून ना खड़कियां तारां गईयां पर फ्रंगी दा हुकम सी गड़ी रस्ते विच किते नहीं खड़ी किती जाएगी सी गड़ी विच अजादी दे परवान ने देश पगत हिंदी पुखेसन उना ली पानी दा कोई परबंद नाई सी उना ली रोटी दा कोई इंतजाम नाई सी गड़ी ने पंजा साहिब नहीं रुकना सी पर पंजा साहिब दे लोककां दा ए फैसला अटल सी के गड़ी नू जरूर रोक लणा है ते शेरवासियां ने स्टेशन उत्ते रोटियां दे खीरां दे, पूड़यां दे दालां दे, टेर ला देते पर गड़ी ता हनेरी दी तरह आवेगी ते तुफान दी तरह निकल जावेगी उसनो किमे रोक जावे ते मेरी मा दी सहेली ने सानू दस्या उस था पटड़ी उत्ते पहला ओ लेटे मेरे बच्चेयां दे पिता फेर उनना दे नाल, उनना दे होर साथी लेट गए उनना तो बाद असी पतनियां लेटियां फेर साढ़े बच्चे ते फेर गड़ी आई दूरों चीक दी होई जे चलांदी होई, सीटियां मार दी होई अजे दूरी सी के मठी पै गई पर रेल सी, खलोंदियां खलोंदियां इंखलोंदी मैं वेक रही सी के पईये उनना दी छाती उत्ते चड़ गए फेर उनना दे नाल दे दी छाती उत्ते ते फेर, ते फेर मैं अखा मीट ले यां मैं अखा खोली यां ते मेरे सिरुत्ते गड़ी खलोंदी सी मेरे नाल तोड़क रही यां छाती यां विच्चों तन्ने रंकार, तन्ने रंकार दी आवाज आ रही सी ते फेर मेरे वेखदयां वेखदयां गड़ी मुड़ी गड़ी मुड़ी ते पैया हेठा आया हो या लाशा टुकडे टुकडे हो गई या मैं अपने अखी लवदी वगी हो इनदीनू वेख्या वगदी वगदी किनी ही दूर एक पक्के बने नाले दे पुल तक चली गई सी ति मैं हक्का भक्का हैरान सा मैं थों एक बोल ना बोल लिया गया सारा दिन मैं पाणी दा कोट ना पी सक्या शामी जदों सी वापस आ रे सा रस्ते विच मैरी मा ने मेरी छोटी पैन नो पंजा साहिब दी साकी सुनोने शुरू कर देती ते वली कंदारी दे खूदा सारे दा सारा पाणी हेठा किचया होया आ गया ते फेर किमे गुस्से विच वली कंदारी ने उत्तों पहाडी दा टुकडा रेडिया किमे मर्दाना कबराया पर बाबे नानक ने तन निरंकार कहे के अपने हाथ नाल पहाड दे टुकडे नू ठाल लिया पर पहाड नू कोई किमे रोक सकदा है मेरी छोटी पैंडने सुनदे सुनदे चट मानू टोक्या क्यो नहीं कोई रोक सकदा? मैं विच्चों बोल पया हनेरी वांग उठधी होई ट्रेन नू जे रोक्या जा सकदा है ता पहाड दे टुकडे नू कोई क्यों नहीं रोक सकता? ते फेर मेरी यां अखा विच्चों छम छम अत्रू वगण लगबए करनी वाले ओना लोका लई जिना ने अपनी जान उते खेड के ना रुकन वाली ट्रेन नू रोक लिया सी ते अपने पुखे पाने देशवासियान नू रोटी खवाई सी पानी पहुंचाया सी कि तुसी होर के हुज यां कहाणिया एस चानल तो सुनना चाहोगे